जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे Gyan RBL यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज देखिए, आज ये टॉपिक आप रीजनिंग में भी ले सकते हैं और जीएस में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। बहुत ही प्यारा सा टॉपिक आपको बता दें कि आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, मगर दोस्तों जो आज मैं पढ़ाने जा रहा हूं ऐसा दोस्तों यूनिक वीडियो आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगा, ठीक है, ये गारंटी हमारी। देखिए ये टॉपिक UPSI में पूछा जाता है, ठीक है, और इसमें दोस्तों UPSI में अगर हम पढ़ाएंगे इसको तो वाद वगैरह भी इसमें आ जाते हैं। तो इसमें देखिए ये हम आज हम पुलिस के हिसाब से पढ़ा रहे हैं, देखिए आप उसके लिए भी पढ़ सकते हैं, मगर दोस्तों इसमें वाद नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि वाद की कोई आवश्यकता नहीं है। ये आज रीजनिंग के पार्ट में दोस्तों पढ़ रहे हैं, ठीक है, UP Police के रीजनिंग के पार्ट में आपको दिखा भी देते हैं। तो मेरे दोस्तों जैसे ही आप आते हैं रीजनिंग वाले उसमें पार्ट फोर में मानसिक अभिरुचि, बुद्धि लब्धि एवं तार्किक क्षमता, तो यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों तो ये है आपका पब्लिक इंटरेस्ट ना, ये जनहित याचिका, ठीक है। तो जनहित याचिका के बारे में पढ़ने वाले, जनहित के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। उसके पहले मैं एक चीज़ और आपको बता दूँ कि साथियों जो स्टैटिक वाला ये पार्ट है, जैसे कि स्टैटिक में आपका दोस्तों वाणिज्य व्यापार हो गया, भारतीय कृषि हो गई, जनसंख्या हो गया, पर्यावरण नगरीकरण हो गया भारत का, ठीक है, उत्तर प्रदेश की शिक्षा संस्कृति हो गई, सामाजिक प्रथा हो गया दोस्तों, उत्तर प्रदेश राजस्व हो गया, ये सभी चीज़ें हमने पढ़ा दी आप सभी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट में। इसके अलावा मेरे दोस्तों संपूर्ण हिंदी पढ़ा दी। तो क्या करना होगा, कहाँ से मिलेगी आपको ये टॉपिक, तो चलिए आपको आना होगा दोस्तों हमारे प्लेलिस्ट में। प्लेलिस्ट का नाम क्या है, UP Police 2024 GK and GS में। दोस्तों यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए, सॉरी देख लीजिएगा, एक एक क्रम में लगी हुई सारे सारे स्टैटिक के पार्ट्स मिल जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों ये आपके उत्तर प्रदेश स्पेशल दोस्तों यहाँ से मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर पढ़िए। और दोस्तों हिंदी के लिए मैं पहले से भी सजेस्ट कर रहा हूँ, एक बार जाकर के दोस्तों एक दो वीडियो देखिए, आपके दिल में ना उतर जाए तो मेरा नाम बदल दीजिएगा, ठीक है। तो ये है आपके दोस्तों हिंदी का संपूर्ण हिंदी हमने पढ़ाया हुआ, UPSI, UP police, radio operator, आप किसी भी एग्जाम्स के लिए पढ़ ले दोस्तों, बहुत ही बेस्ट है, ठीक है। उसके अलावा मेरे दोस्तों आपको बता दें कि स्टैटिक जीके दोस्तों ये टॉपिक है, आपको मात्र दो सौ पचास रुपये में ये पूरा का पूरा PDF भी मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं दोस्तों तो इसमें देखिए, इसमें आप एफडीआई भी जोड़ लीजिएगा, एफडीआई और साइबर क्राइम भी जोड़ लीजिएगा, ये भी आपको इसी में मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये आपको मिलेगा कैसे, तो आप पचास रुपये में मिलेगा, कैसे मिलेगा दोस्तों, आप हमारे Gyan RBL ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, वहाँ से भी परचेस कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे मैं दे दूंगा। या फिर दोस्तों आप इस नंबर पे फ़ोन पे, गूगल पे करके स्क्रीनशॉट इसी नंबर व्हाट्सएप पे भेज के दोस्तों हमसे प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये हमारी यूपी स्पेशल की ई बुक है, ये भी आपको पचास रुपये मिल जाएगी। वैसे दोस्तों सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चाहे जूनियर असिस्टेंट हो, यूपी पीसीएस हो, आरओ आरओ, वीडियो वीडियो सबके लिए दोस्तों, ठीक है। ये इसी नंबर दोस्तों आप, आप करके दोस्तों पेमेंट ले सकते हैं, या फिर सीधा ऐप से भी खरीद सकते हैं। देखिए ऐप पर जाएंगे दोस्तों तो आपको पता होगा कि ऐप पर जैसे जाते हैं दोस्तों एक आपको दिखेगा, ठीक है। जब जाएंगे कोर्सेज वाले कॉलम में दोस्तों तो ये आपको दिखेगा साइंस बैचेस, है ना। साइंस बैच दोस्तों आपके सभी के मांग पर दोस्तों हमने एक सौ रुपये में संपूर्ण हेड ऑपरेटर, असिस्टेंट ऑपरेटर के लिए साइंस लॉन्च की है। अगर चाहते हैं जुड़ना, जुड़ सकते हैं दोस्तों। उसके अलावा सफलता बैच हमने लॉन्च किया दोस्तों जूनियर असिस्टेंट के लिए, जो पचपन सौ बारह पर दोस्तों। इसमें आपको बता दें कि खुद ही दो टीचर, खुद ही जूनियर असिस्टेंट सेलेक्टेड मिलेंगे, संदीप सर, संजीव सर, ठीक है। ये देखिए यूपी यूपी स्पेशल का दोस्तों ई बुक है। उसके अलावा दोस्तों जाइए मॉक टेस्ट, ठीक है, ये टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी मात्र दोस्तों डेढ़ सौ रुपये में आठ एग्जाम्स के लिए। ऑफर है दोस्तों junior assistant, UP police, UPSI, head operator, assistant operator, radio operator, SSC GD और पेट, इन सब की दोस्तों मॉक टेस्ट मात्र और मात्र दोस्तों डेढ़ सौ रुपये में आपको दिया जा रहा है। तो देरी किस बात की दोस्तों, जाके जुड़िए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज हम ये टॉपिक अपना शुरू करते हैं। तो मेरे साथियों आज का प्यारा सा टॉपिक क्या है, जनहित याचिका। जनहित याचिका, देखिए जनहित मतलब क्या होता है दोस्तों कि जनहित, जन मतलब दोस्तों जनता है ना, जो लोग हैं उनके हित मतलब मतलब हित में, ठीक है, जो लोगों के हित में होता है तो उसको हम जनहित कहते हैं ना। कहीं जनहित के लिए हमने ये काम कर दिया, मतलब जनता के लिए ना, सुना होगा आपने। तो चलिए दोस्तों जनहित याचिका के बारे में पढ़ते हैं बहुत ही शानदार तरीके से। देखिए इसको दोस्तों हम शॉर्ट में PIL कहते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, PIL। PIL आपसे पूछेगा क्या है, तो उस जनहित याचिका है, ठीक है। PIL का फुल फॉर्म क्या होता है तो दोस्तों पब्लिक है ना, इंटरेस्ट है ना, और लिटिगेशन, ठीक है। ये आपके PIL का दोस्तों क्या है, फुल फॉर्म है, ये भी याद रखेंगे। देखिए साथियों एक चीज़ और बता दूं आपको कि क्या, कि जनहित याचिका को लोकहितवाद कहते हैं, मतलब लोगों के हित में किया गया वाद, ठीक है। जनहित याचिका को हम PIL भी कहेंगे, है ना, लोकहितवाद भी कहते हैं। और जनहित याचिका का सामान्य अर्थ क्या होगा, सार्वजनिक हित में, मतलब जो चीज़ें सबके हित में हो दोस्तों उसको क्या होता है, जनहित याचिका, ठीक है। समझिएगा क्या होता है। देखिए दोस्तों समझने की कोशिश करिए जनहित याचिका होती क्या है। देखिए जो सबके लिए, जैसे कोई भी आप दोस्तों आ, केस दायर करते हैं कहाँ पर दोस्तों, न्यायालय में, सुप्रीम कोर्ट हो गया या फिर दोस्तों हाई कोर्ट हो गया, अगर वो को वो चीज़ दोस्तों वो वाद जो है सबके भले के लिए है, ठीक है, केवल पर्सनल के लिए नहीं दोस्तों, सबके भले के लिए दोस्तों, वो क्या होगा, जनहित याचिका। समझिएगा, जैसे मान ले दोस्तों कोई फैक्ट्री आपके बगल में लगी, आपके गाँव में फैक्ट्री लग गई, फैक्ट्री, ठीक है, फैक्ट्री लग गई। अब आप चाहते हैं दोस्तों कि गांव के बगल में फैक्ट्री लगी दोस्तों, इसका बहुत ज़्यादा धुआं निकलता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ होता है, है ना, इससे पानी दूषित होता है, इसका कचरा निकलता है दोस्तों। तो आप क्या करेंगे दोस्तों, जाएंगे आप याचिका डालेंगे, ठीक है, उसे ही दोस्तों जनहित याचिका कहते हैं। क्योंकि देखिए इस याचिका से केवल आप ही को मजा नहीं आएगा दोस्तों, पूरे गांव को फायदा मिलेगा। ऐसा नहीं दोस्तों केवल अपने फायदे के लिए आप कर रहे हैं दोस्तों, इससे पूरे गांव का फायदा होगा। अगर फैक्ट्री वहां से उखाड़ दोस्तों कहीं दूर लगाई जाएगी तो कहीं ना कहीं पूरे गांव की वायु शुद्ध होगी, पूरे गांव को अच्छा पानी मिलेगा, पूरे गांव को दोस्तों आवाज़ से राहत मिलेगी दोस्तों। यही क्या होता है जनहित याचिका, यानी कि जनता के हितों के लिए, यानी खुद पर्सनल ना देख करके दोस्तों सबके लिए वो चीज़ें हों, ठीक है, उससे ही हम जनहित याचिका कहते हैं। समझ में आया होगा I hope. चलिए, तो जनहित का दोस्तों सामान्य अर्थ क्या होता है, सार्वजनिक हित में। और देखिए सामान्य जनता के हित में यह दायर किया था दोस्तों वाद या याचिका दोस्तों, बिल्कुल सही, सामान्य जनता के हितों के लिए दोस्तों ये दायर किए जाते हैं। ठीक है, अभी देखिए ये क्वेश्चन आपके UPSI 2021 में पूछा गया था कि भारतीय संदर्भ में PIL क्या होता है। PIL मतलब पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। ठीक है, तो इसका अर्थ होता है कि न्यायिक रूप में व्यक्त तथ्य। हाँ बिल्कुल सही, कि न्याय के रूप में व्यक्त तथ्य। ठीक है, अब देखिए ये क्वेश्चन आपके UPSI 2021 में पूछा गया कि इसकी शुरुआत कहाँ से। दोस्तों आपको बता दें कि PIL यानी कि जनहित याचिका की शुरुआत दोस्तों अमेरिका में होती है 1960 के दशक में। क्वेश्चन ये <clears throat> पूछा भी गया है। ठीक है, देखिए जनहित याचिका में होता क्या है कि जनहित याचिका एक ऐसी याचिका है, समझिएगा, एक ऐसी याचिका है जिसके माध्यम से पीड़ित व्यक्ति स्वयं या अन्य किसी व्यक्ति या कोई संस्था द्वारा दोस्तों पीड़ित की ओर से न्यायालय के समक्ष प्रश्न उठाता है। मान लिया मेरे साथियों, मान लिया, ठीक है, आपके आपके मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है, आप किसी के मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है, तो आप खुद नहीं जा रहे भैया, आप डर रहे हैं कि नहीं हम सुप्रीम कोर्ट कैसे जाएंगे। तो दोस्तों आपकी जगह कोई, देखिए कोई न्यायिक संस्था है या फिर कोई प्राइवेट संस्था जो दोस्तों लोगों के लिए आवाज़ उठाती है वो जा सकती है सुप्रीम कोर्ट, या फिर आपका कोई हितैषी, आपका दोस्तों रिश्तेदार भी सुप्रीम कोर्ट जा सकता है आपकी वाद को लेकर के। जरूरी नहीं केवल आप ही जाएं, आप पीड़ित है तो केवल आप ही जाएं, ऐसा नहीं है, आपकी तरफ से कोई और भी जा सकता है। यानी कि जनहित याचिका कैसे होगी, तो दोस्तों जब पीड़ित व्यक्ति स्वयं चला जाए या फिर उसके कोई रिश्तेदार चले जाए या फिर कोई संस्था द्वारा दोस्तों इन चीज़ों पर प्रश्न उठाया जाए न्याय न्यायालय सामने, मतलब तब भी हो सकता है। आपको बता दें कि जरूरी नहीं दोस्तों कोई संज्ञान ले, मतलब कोई आवाज़ उठाए तभी इस पे दोस्तों संज्ञान ले जाए। इस पे दोस्तों कभी कभार क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट खुद दोस्तों या फिर हाई कोर्ट दोस्तों खुद अपने स्वविवेक से भी इस पर दोस्तों कार्रवाई कर लेती। जैसे कि अतः स्वतः, देखिए अब स्वतः संज्ञान के माध्यम से भी सुप्रीम कोर्ट यानी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट यानी न्यायालय द्वारा देखिए मीडिया में रिपोर्ट चल रहे हैं या फिर सोशल साइट्स को आधार मान के दोस्तों कार्यवाही इस पर कर सकती है। ठीक है, <clears throat> जब समझ गए होंगे जनहित याचिका क्या होता है कि जनहित याचिका किसके द्वारा दायर किया जाएगा दोस्तों, तो पीड़ित व्यक्ति द्वारा या फिर उसके कोई संबंधी द्वारा या फिर कोई संस्था द्वारा। ठीक है, कोई भी कर सकता है। ठीक है, चलिए और देखते हैं। अब देखिए जनहित याचिका दायर कहाँ होगी, कहाँ इसको हम दायर करेंगे। ठीक है, तो जनहित याचिका मतलब कहाँ हम शिकायत करेंगे, याचिका कहाँ डालेंगे दोस्तों, तो याद रखिएगा कि जनहित याचिका दोस्तों हाई कोर्ट, हाई कोर्ट यानी राज्यों के हाई कोर्ट या फिर दोस्तों सुप्रीम कोर्ट आदि में फाइल कर सकते हैं। मतलब कहीं भी कर दीजिए, दोनों जगह आप खाली हैं। ठीक है, चाहे सुप्रीम कोर्ट में कर दीजिए चाहे हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर कर सकते हैं। अब देखिए समझिएगा कि दोनों ही दोस्तों जनहित याचिका का समाधान करने की शक्ति रखते हैं। आपको पता होगा कि आर्टिकल 32 दोस्तों सुप्रीम कोर्ट इसके जरिए दोस्तों रिट जारी करता है, ठीक है, रिट जारी करता है। आपसे क्वेश्चन कई बार पूछा गया UPSI में कि दोस्तों किस आर्टिकल के तहत सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है दोस्तों, तो आर्टिकल 32 का प्रयोग कर सकता है दोस्तों PIL में। आर्टिकल 32 क्या है दोस्तों, संवैधानिक उपचारों का अधिकार UPSI में पूछा गया। और दोस्तों इसे ही अंबेडकर जी ने दोस्तों क्या बोला था, हृदय आत्मा कहा। पांच प्रकार के रिट जारी होंगे दोस्तों आर्टिकल 32 के अनुसार, बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेक्षण, उत्प्रेरण और अधिकार प्रश्रय दोस्तों। तो इसके तहत दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ताकत रखता है, ठीक है, याचिका पर सुनवाई करने की। और दोस्तों हाई कोर्ट किसमें, तो 226 आर्टिकल 226 दोस्तों याद रखेंगे, हाई कोर्ट भी किस पर, जनहित याचिका पर काम कर सकती है, ठीक है। चलिए अब दोस्तों कब जनहित याचिका दायर कर सकते हैं, कब दायर होगी, ऐसा थोड़ी कि दोस्तों आपको जा रहे हैं आप <clears throat> किसी के, देखिए समझिएगा कब जारी होगी साथियों, जनहित याचिका कब जारी होगी। देखिए मान लिया दोस्तों आप ऐसा नहीं कर सकते दोस्तों, आप कहीं गए दोस्तों किसी घर में दोस्तों मान लिया स्विमिंग पूल है, ठीक, मान लिया दोस्तों किसी घर में स्विमिंग पूल उसने अपने स्वार्थ के लिए बनाया अपने लिए, आप उसके घर में जबरदस्ती जाके कह रहे हैं नहीं भैया हमको नहाने तो नहीं तो हम चले आएंगे, है ना, दायर कर देंगे, तो भैया ये गलत, मतलब प्राइवेट प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी नहीं कर सकते आप, समझिएगा, ठीक है, समझिएगा, ठीक है। तो कैसे कब कब दायर करेंगे, जब दोस्तों आपके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो, ठीक है, यानी आपको पता कि भारत देखिए जो आपका संविधान उसके दोस्तों भाग तीन में मौलिक अधिकार दिए गए हैं, कहाँ से बारह से पैंतीस तक दोस्तों, जब इनका उल्लंघन हो रहा हो, मतलब आपके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा हो, या दोस्तों गरीबों के मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा हो, मानवाधिकार आप जानते हैं, या फिर किसी सरकारी योजना संबंधित कोई बात हो, या फिर दोस्तों लोक प्राधिकारी सार्वजनिक कर्तव्य को पूरा न कर रहा हो, यानी कोई सरकारी व्यक्ति दोस्तों काम को पूरा न कर रहा हो, या फिर सामाजिक अधिकारों का अतिक्रमण किया जा रहा हो दोस्तों, तब आप याचिका लेके दोस्तों दायर कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। इन जैसी चीज़ों पे, चाहे आपके दोस्तों मानवाधिकारों का उल्लंघन हुआ हो, या फिर दोस्तों आपके मूल कर्तव्यों का उल्लंघन हुआ हो, या फिर दोस्तों कोई सरकारी प्राधिकार ही है दोस्तों वो कर्तव्य को पूरा नहीं कर रहा हो, या फिर दोस्तों धार्मिक अधिकारों का अतिक्रमण किया जा रहा हो, तब आप जा सकते हैं। जैसे मान लिया दोस्तों कि आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है, सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, आप गए दोस्तों बनवाने क्या पासपोर्ट, फिर भी दोस्तों आपका नहीं बना रहा दोस्तों, तो यानी तब आप कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि सरकारी जो कर्मचारी दोस्तों वो काम पूरे अच्छे से नहीं कर रहा है, ठीक है। और याद रखेंगे दोस्तों सामान्य जनता से जुड़े हुए जुड़े हितों के लिए भी तथा सरकार तंत्र के निष्क्रिय होने पर भी दोस्तों आप PIL दे सकते हो। दोस्तों जब सरकार तंत्र निष्क्रिय हो जाए या फिर किसी सामान्य जनता से जुड़ा हुआ कोई मामला होता है, कोई तथ्य होता है, तब भी आप जनहित याचिका जा सकते हैं, ठीक। अब याचिका कैसे दायर की जाएगी तो ये भी सुन लीजिए। देखिए याचिका कैसे दायर की जाती है तो आपको बता दें कि पंजीकृत पत्र तथा याचिकाओं के साथ तथ्यों और दस्तावेजों को अदालत के मुख्य न्यायाधीश को भेज देना दोस्तों, है ना। समझिएगा कि जो भी दस्तावेज है दोस्तों याचिका के साथ दोस्तों तथ्य पूरे हों और दस्तावेज दोस्तों इसको आप न्यायालय भेज दीजिए, मुख्य न्यायाधीश को भेज दीजिए दोस्तों, तब दायर हो जाएगी। अगला दोस्तों सार्वजनिक हित याचिका को निःशुल्क कानूनी सेवा समिति के माध्यम से सीधे न्यायालय में प्रस्तुत कर सकते हैं दोस्तों। जो निःशुल्क कानूनी सेवा समिति होते हैं दोस्तों उनके माध्यम से भी जा सकते हैं। अगला दोस्तों सीधा वकील की मदद से जा सकते हैं, यानी कि किसी भी वकील की मदद से सीधे ही मामले को दाखिल कर सकते हैं दोस्तों।
अगला है गैर सरकारी संगठन या जनहित याचिका संघ के माध्यम से भी मामले को दर्ज दाखिल कर सकते। तो इस प्रकार से दोस्तों दा आप PIL दायर कर सकते हैं ना, किसके किसके खिलाफ कर सकते हैं समझिएगा। पहला केंद्र सरकार, केंद्र सरकार के अंतर्गत दोस्तों जो भी चीजें आती हैं, ठीक है, किसी भी सांसद हो गया, ठीक है, या फिर जो दोस्तों केंद्र सरकार की जॉब कर रहा है, ठीक है, यानी कि संसद द्वारा बनाए गए कानून, कोई भी कानून है ना दोस्तों, उसके लिए राज्य सरकार यानी विधानमंडल द्वारा बनाए गए कोई भी कानून उसके लिए, और दोस्तों स्थानीय प्राधिकरण जैसे कि आपको पता है नगर पंचायत या फिर दोस्तों आपके ग्राम पंचायत, इनके विरुद्ध भी आप दोस्तों P I PIL दर्ज कर सकते हैं, ठीक है। और कोई प्रशासनिक संस्था हो गया या फिर लोक प्राधिकारी, मतलब कोई सरकारी व्यक्ति होगा दोस्तों जो काम नहीं कर रहा, उसके खिलाफ भी आप दायर कर सकते हैं। या किसी व्यक्ति विशेष को नहीं होगा दोस्तों, यानी कि किसी पर्सनल व्यक्ति को आप नहीं कर सकते, नहीं भैया इनको ही करो, ये हमसे दुश्मनी इनको कर दो ना, तो दोस्तों किसी व्यक्ति विशेष के लिए ना हो आपका ये PIL, ठीक है। चलिए अगला है जनहित याचिका के जनक की बात कर लेते हैं दोस्तों। तो जनहित याचिका के अगर हम जनक की बात करते हैं दोस्तों, तो आपके भारत के सत्रहवें न्यायाधीश याद रखेंगे पीएन भगवती जी को कहा जाता है। देखिए जनहित याचिका के जनक कौन है, तो पीएन भगवती जी है। देखिए UPSI 2017 में पूछा गया, पीएन भगवती का पूरा नाम क्या है, प्रफुल्ल चंद्र नटवरलाल। देखिए पी से प्रफुल्ल चंद्र और एन से नटवरलाल, एम से भगवती, ठीक है। तो प्रफुल्ल चंद्र नटवरलाल भगवती इनका पूरा नाम है। तो याद रखेंगे दोस्तों जनहित याचिका के जनक कौन होंगे, तो पीएन भगवती जी होंगे। और जनहित याचिका के प्रणेता कौन है, देखिए दो क्वेश्चन बनते हैं आपके, ये भी UPSI 2021 से पूछा गया कि जनहित याचिका के प्रणेता कौन है, तो वी आर कृष्ण अय्यर, ये भी दोस्तों क्या है, न्यायाधीश जी हैं, ठीक है। तो दोनों न्यायाधीश हैं। अगर आपसे जनक पूछता दोस्तों आप बताइएगा पीएन भगवती, और प्रणेता पूछे दोस्तों तो वी आर कृष्ण अय्यर। अब दोस्तों बात आती है जनहित याचिका की जननी की, तो जननी की बात कर लें तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपके UPSI में पूछा गया दोस्तों, इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। जनहित याचिका की जननी कौन है, तो दोस्तों जनहित याचिका की जननी कौन है, पुष्पा कपिला हिंगोरानी। बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, UPSI में कई बार पूछा गया। तो पुष्पा कपिला हिंगोरानी, आपको बता दें दोस्तों इनका जन्म नैरोबी में हुआ था। नैरोबी कहाँ पड़ता था दोस्तों, केन्या की राजधानी है, ठीक है, केन्या देश की राजधानी है। इन इनकी दोस्तों जन्म कहाँ हुआ था, नैरोबी में दोस्तों ये भारत आई थी, ठीक है। इनके माता पिता दोस्तों यहाँ रहने लगे थे। और दोस्तों याद रखेंगे कि इन्हें जनहित याचिका जननी कहते हैं, क्यों? क्योंकि आप बता दें इन्होंने अदालत दोस्तों सौ से अधिक दोस्तों याचिकाएं दर्ज की, अपने सौ विवेक से सौ से अधिक याचिकाएं दर्ज की, इसलिए दोस्तों इनको जनहित याचिकाओं की जननी भी कहते हैं। दोस्तों याद रखेंगे जनहित याचिकाओं की जननी किसको कहते हैं, तो पुष्पा कपिला हिंगोरानी। आपको बता दें दोस्तों एक चीज समझिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट ये वाला, ठीक है। क्या है कि इनके द्वारा दायर की गई याचिका में सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सरकार को एक नोटिस जारी किया था, जिसके परिणाम स्वरूप देश भर में लगभग चालीस हजार दोस्तों विचाराधीन कैदियों को रिहा किया गया था। देखिए समझिए क्या होता है, जैसे मान लिया दोस्तों आपके आपके ऊपर चोरी का इल्जाम है, आपने चोरी किया या नहीं किया ये नहीं पता भाई, आपको शक के जरिए दोस्तों गिरफ्तार किया गया, आपको चोरी किया नहीं किया, आपको गिरफ्तार कर लिया गया दोस्तों, आपको जेल में डाल दिया गया। और जेल में डाला गया दोस्तों, आपको पता है कि भारत में सुनवाई कब तक होती है, कहो तीन चार साल बाद सुनवाई हो दोस्तों, तब तक आप जेल में घुसे पड़े हैं, आपको जेल में बंद किया गया है और दोस्तों हो सकता है पाँच साल बाद सुनवाई हो और आपके पास खिलाफ सबूत न मिले, आपको रिहा कर दिया जाए। दोस्तों कहीं ना कहीं आपको फालतू प्रताड़ित किया जाता है ना, तो इसीलिए दोस्तों इन्होंने एक PIL दायर, दायर किया दोस्तों बिहार कोर्ट में और कहा कि साथ कि सरकार साहब ये क्या हो रहा है, जिनकी कोई गलती नहीं है उनको भी दोस्तों भर दिया गया और इनकी सुनवाई नहीं, तो जिससे दोस्तों ये जेल में बंद रहते हैं, तो कैदी ये फालतू, ठीक है। तो दोस्तों इस पर सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों मतलब कोर्ट ने दोस्तों स्वविवेक का इस्तेमाल किया और चालीस हज़ार दोस्तों उस समय लगभग दोस्तों चालीस हज़ार विचाराधीन कैदी थे जिनको रिहा कर दिया गया था ना। चलिए आपको बता दें दोस्तों कपिला हिंगोरानी की बात करते हैं। देखिए पुष्पा कपिला हिंगोरानी एक ऐसी महिला वकील बनी थी दोस्तों जिनकी तस्वीर दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के लाइब्रेरी में भी लगाई गई है। इस तस्वीर का अनावरण दोस्तों चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा द्वारा दोस्तों चार दिसंबर दो हज़ार सत्रह को किया गया, ठीक है। तो इनकी दोस्तों तस्वीर भी लगाई गई। चलिए एक दोस्तों वाद है हुसैन आरा खातून बनाम भारत संघ, सॉरी बिहार संघ है ना, बिहार राज्य, हुसैन आरा खातून बनाम बिहार राज्य दोस्तों इसके बारे में आपको बताते हैं। देखिए इसमें होता क्या है कि दोस्तों हुसैन आरा खातून ये दोस्तों एक वाद होता है। ये याचिका दोस्तों कपिला हिंगोरानी ने दायर की थी, याद रखेंगे। ये जो हुसैन आरा खातून बनाम भारत बिहार सॉरी भारत बनाम बिहार राज्य है ना, इसको दोस्तों जारी कब, देखिए ये कब हुआ तो उन्नीस सौ उन्यासी में, ठीक, UPSI में पूछा गया है, याद रखेंगे दोस्तों। इस याचिका को कपिला हिंगोरानी ने दर्ज किया था, ठीक है। ये क्या था तो यह मामला सुप्रीम कोर्ट में दोस्तों न्यायाधीश पी एन भगवती की अगुवाई वाले बेंच के सामने दायर किया गया था, ठीक। पी एन भगवती को हम क्या बोलते हैं, जनहित याचिका का पिता, है ना। चलिए दोस्तों इसी याचिका से हमने भी जो बताया दोस्तों कि जिनकी कोई दोष नहीं होता था इनको जेल में बंद कर देते थे, उनको छोड़ा गया ना। तो इसी याचिका के द्वारा दोस्तों जेल में बंद चालीस हजार अंडर ट्रायल कैदियों को दोस्तों तुरंत रिहा किया गया दोस्तों। और यहाँ पे एक सुप्रीम कोर्ट ने सॉरी कोर्ट ने कहा कि भैया आप क्या करिए कि इस राइट टू स्पीडी ट्रायल, मतलब दोस्तों त्वरित कार्रवाई की भी मांग की, जल्दी जल्दी दोस्तों आप न्याय सुनवाइए, ऐसे लेट मत करिए, ठीक। आर्टिकल 21 में मौलिक अधिकारों के अंतर्गत दोस्तों राइट टू स्पीडी ट्रायल का शुरुआत की गई दोस्तों। ये क्वेश्चन आपके UPSI में पूछा गया कि राइट टू स्पीडी ट्रायल कब आया, तो उन्नीस सौ नवासी। किस बात के जरिए, तो आप बताएंगे हुसैन आरा खातून बनाम भारत संघ के जरिए, ठीक है। एक दोस्तों बहुत ही प्रसिद्ध केस था भागलपुर अखफड़वा कांड, समझिएगा। इसमें होता क्या है कि बिहार के भागलपुर, आपको पता होगा, में दोस्तों तैंतीस संदिग्ध अपराधियों को पुलिस उठा ले जाती है। देखिए वो चोरी किए नहीं किए दोस्तों वो अलग मैटर था, पुलिस उठा के ले गई इनको और दोस्तों इनको इतना ज़्यादा टॉर्चर किया ना, मतलब पूरा दोस्तों एकदम गलत तरीके से व्यवहार किया, मतलब पुलिस होने का भी गलत तरीका दोस्तों अपनाया। जैसे आप सभी दोस्तों कभी भी पुलिस बन जाते हैं दोस्तों तो थोड़ा सा एक आ, काम करिएगा कि कभी किसी दोस्तों गुनाह को परेशान मत करिएगा, बेगुनाह को, गुनाह को करिए, बेगुनाह इंसान या फिर दोस्तों कोई बूढ़ा या फिर कोई बच्चा आता है दोस्तों उसकी बात सुनिएगा, जो आपसे हो सकता है दोस्तों वो करिएगा, ऐसे दोस्तों बर्बरता ना करिएगा, ठीक है, आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है। समझिएगा कि बिहार के भागलपुर में तैंतीस संदिग्ध अपराधियों को पुलिस ने दोस्तों पुलिस उठा के ले गई। संदिग्ध मतलब जरूरी नहीं कि इन्होंने क्राइम किया हो, ठीक, ऐसे हाँ आपको आपके ऊपर शक है, ठीक है, उठा के ले गए दोस्तों और इनको दोस्तों सुई सुई और तेजाब से दोस्तों इनकी आंखों में सुई कोचा, समझिएगा शरीर में सुई कोचे, तेजाब डाला दोस्तों, इतना ज़्यादा टॉर्चर का मतलब एक हद पार कर दी दोस्तों, ठीक है। अब देखिए दोस्तों करके दोस्तों इनको अंधा कर दिया, आंख फोड़वा कर दिया, मतलब सभी तैंतीस तैंतीस दोस्तों अंधा कर दिया।
मतलब आंख में सुई डाल डाल के दोस्तों समझिए कितने मतलब बदतमीज तरीके के दोस्तों पुलिस वाले थे। आप बताते हैं फिर दोस्तों इनके खिलाफ कपिला हिंगोरानी जिनको हम जन्नी कहते हैं ना, कपिला हिंगोरानी दोस्तों तैंतीस अपराधियों अपराधियों को प्रताड़ित करने वाले पुलिसकर्मियों के खिलाफ दोस्तों मुकदमा चलाया, जिससे दोस्तों पीड़ितों को क्या मुफ्त दोस्तों चिकित्सा सलाह मिला, सहायता दी गई कि दोस्तों इनकी दवा फ्री में होगी और इनको आजीवन पेंशन दी जाएगी दोस्तों। और ये जो, जो दोस्तों पुलिस वाले थे इन पर दोस्तों <clears throat> इनको दंडित किया गया, ठीक है। तो दोस्तों ये अच्छे काम भी किए गए इनके द्वारा। आपको बता दोस्तों कि जो ये याचिका दोस्तों अभी हाल ही में दोस्तों पीएम केयर फंड के लिए रद्द करने के दोस्तों ये जनहित याचिका दायर किया गया था, ठीक है। और याद होगा दोस्तों कि भारत में सर्वोच्च न्यायालय, देखिए सर, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में जनहित याचिका दायर की गई थी खाड़ी देशों से दोस्तों फंसे हुए भारतीयों प्रवासियों को बचाने के और लाने की व्यवस्था करने के लिए दोस्तों सरकार के निर्देश की मांग की थी, ठीक है। अभी दोस्तों आपको जनहित याचिका से संबंधित मुद्दे, अब देखिए किनके किनके लिए दोस्तों आप जनहित याचिका दायर कर सकते हैं, कौन कौन से मुद्दों के लिए आप जनहित याचिका दायर करेंगे। तो देखिए यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है आपके रीजनिंग में भी कि निम्नलिखित में से कौन सा जनहित याचिका का मुद्दा है, <clears throat> ठीक है। तो पहले चीज बुनियादी सेवाएं, जैसे आपको सड़क सही नहीं है, पानी सही नहीं मिल रहा है ना, गंदा पानी मिल रहा, दवा नहीं मिल रही सही से, बिजली नहीं मिल रही फ्री की, ठीक है, बिजली फ्री नहीं मतलब है ना समझिएगा, प्राथमिक विद्यालय नहीं है, चिकित्सा केंद्र, तो उसके खिलाफ कर सकते हैं। अगला, बंधुआ और बाल मजदूरों की पहचान और उनके पुनर्वास के लिए। तीसरा है अवैध नजरबंदी दोस्तों और गिरफ्तारी। मान लिया दोस्तों आपकी पुलिस अवैध तरीके से दोस्तों गिरफ्तारी करके लेके दोस्तों आपके घर वाले जा सकते, दायर कर सकते हैं ना। पुलिस हिरासत में लोगों की आता है दोस्तों, जैसे आपको पता आंकड़वा कांड वाला हुआ था, है ना, उसके लिए। कैद खाने में मृत्यु दोस्तों, कैद खाने में किसी की मृत्यु जाती है तो उसके लिए, ठीक। कैदियों के अधिकारों की सुरक्षा दोस्तों, अगर मान लिया कोई कैदी दोस्तों उसके अधिकारों का हनन हो रहा है, उसको फालतू मारा पीटा खाना दिया रहा है दोस्तों, उसके खिलाफ जेल सुधार के लिए दोस्तों, ठीक है। और तो सरकारी कर्मचारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप अगर होते हैं दोस्तों उसके लिए कानून और व्यवस्था का पालन कराने के लिए दोस्तों PIL दायर कर सकते हैं। और न्यूनतम मजदूरी के भुगतान के लिए, है ना, दो, दो, दोस्तों पर्यावरण प्रदूषण के लिए, ठीक, अभद्र दूरदर्शन कार्यक्रम के लिए दोस्तों, ठीक, इसके लिए भी आप PIL दायर कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। एक चीज़ देखिए, एक सिस्टम था दोस्तों आपको पता होगा कि पहले दोस्तों देखिए समझिएगा, ठीक, अभद्र दूरदर्शन कार्यक्रम मतलब देखिए आपको पता है कि पहले क्या होता दोस्तों कि आ, होता क्या था दोस्तों, एक परिवार था जो दोस्तों सुबह सुबह उठता अपने टीवी देखने बैठा दोस्तों, उसके देखिए सभी लोग बैठे, पूरे परिवार के लोग बैठे हुए हैं, उसका बच्चा भी बैठा है, बीवी बैठी है, हो सकता दोस्तों उसकी बेटी भी हो, ठीक है। तो मतलब वो क्या करता था दोस्तों, जब भी टीवी ऑन करता था दोस्तों सुबह सुबह या फिर दोस्तों दोपहर में शाम को हर समय दोस्तों कंडोम का प्रचार आता था ना, कंडोम का, ठीक, कंडोम का प्रचार आता था, जिससे दोस्तों ये मतलब परिवार का होता था दोस्तों एक शर्मिंदगी महसूस करता था दोस्तों। उसने एक याचिका दायर की थी, तब से दोस्तों क्या हुआ कि एक निश्चित समय किया गया दोस्तों इनके प्रचार के लिए, ठीक है। चलिए, कमजोर वर्गों के मूल अधिकारों के उल्लंघन के लिए दोस्तों, ठीक है, गरीब गरीब लोगों का मलिन बस्तियों से अनाधिकृत दोस्तों निष्कासन के लिए कर सकते हैं, ठीक है, ये सभी चीज़ों के लिए कर सकते हैं। चलिए दोस्तों एक चीज़ और आपको महत्वपूर्ण चीज़ें बता दूं कि Gyan RBL दोस्तों ऑफिशियल ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा दोस्तों, Gyan RBL ऑफिशियल दोस्तों टेलीग्राम पे आपको मिलेगा, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, इसमें बहुत सी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप पहले चीज़ दोस्तों जो भी चीज़ें वीडियो आती है दोस्तों, नोटिफिकेशन कोई होगा वो आपको मिल जाएगी, कोई जानकारी होगी दोस्तों वो आपको मिल जाएगी, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दोस्तों मिलती रहेंगी, ठीक है।
चलिए दोस्तों अब देखिए आपको जाना होगा दोस्तों हमारे इस प्लेलिस्ट पे चलिए जाइए दोस्तों, यहाँ पे सारी चीज़ आपको पढ़ाई गई हैं, UP Police है ना 2024 जीके जीएस, और यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि यूपी स्पेशल और हिंदी पढ़ाया दोस्तों। और एक बार फिर से बता दोस्तों, ये हमारा अगर आप चाहते हैं स्टैटिक जीके दोस्तों ये, ये पोर्शन लेना, ठीक है, पचास रुपये में आपको मिल जाएगा दोस्तों, मात्र पचास रुपये दोस्तों इस चैनल पर जाकर के दोस्तों Gyan RBL ऐप पे या फिर दोस्तों इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करके पता कर सकते हैं। चलिए दोस्तों thank you, धन्यवाद, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और कैसी लगी वीडियो जरूर बताइए।